तो पिछले पार्ट में होली मून हाओचेन से अकेले में बात करने के लिए उसे अपने साथ लेकर गया था, जहां पर वो उससे कहता है कि शायर ने अभी कुछ देर पहले जिस एबिलिटी का यूज किया था उसे the six paths of circulation के नाम से जाना जाता है, जो कि हमारे असेसिन हॉल का फॉरबिडन टेक्निक है, जिसके अंदर भले ही ग्रेट पावर आती है लेकिन इसी के साथ इसके यूजर के ऊपर बहुत सारे साइड इफेक्ट भी आते हैं। लेकिन शायर केवल इस छोटे से टेस्ट के लिए फॉरबिडन टेक्निक को यूज करने के लिए रेडी हो गई, क्योंकि वो किसी भी कंडीशन में तुम्हें इसमें हारते हुए नहीं देखना चाहती थी। और इसके बाद वो हाओचेन से पूछता है कि क्या तुम्हें पता है कि तुम उसके लिए कितने इंपॉर्टेंट हो। अब इस बात को सुनकर हाओचेन शायर के बारे में याद करने लगा था, जहां पर इसे रियलाइज होता है कि शायर भी इसे बहुत ज्यादा प्यार करती है। जिसके बाद होली मून हाओचेन को धमकी देते हुए कहता है कि तुम शायर को कभी अकेले मत छोड़ना, नहीं तो अगर जिस दिन ऐसा हो गया मैं भी तुम्हें मार दूंगा। तब इस पर हाओचेन प्रॉमिस करता है कि ऐसा कभी भी नहीं होगा और वो अपनी पूरी लाइफ शायर को प्रोटेक्ट करेगा। जिसके बाद इस बात को सुनकर होली मून भी मान जाता है, लेकिन इसी के साथ वो उससे कहता है कि तुम कभी भी शायर को वह टेक्निक यूज मत करने देना। और अब इतनी बात कहने के बाद वो यहाँ से चला भी जाता है, लेकिन इसी के साथ वो हाओचेन से कहता है कि तुम फ्यूचर में शायर के साथ ही रहोगे। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि हाओचेन वापस शायर के पास में आ गया था, जहाँ पर वो तुरंत ही उसे अपने गले से लगा लेता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि शायर को भी इससे बहुत अच्छा फील हो रहा था। फिर हाओचेन और उसके सभी साथी कैप्टन गामा के सामने आ जाते हैं, जहां पर कैप्टन गामा हाओचेन से कहता है कि तुम इस ग्रुप के लीडर हो और इसीलिए तुम हमारे फाइट के बारे में बताओ। तब इस पर हाओचेन कहता है कि मेरे टीम के पास में बहुत सारे एडवांटेज हैं, लेकिन इसी के साथ में इसके बहुत सारे ऑफेंस भी हैं। फिर भी हम एक टीम के तौर पर एक दूसरे के बारे में बहुत ही अच्छे से नहीं जान पाए हैं, जिसके वजह से हम पिछले वाले बैटल में कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए, क्योंकि वहां पर हम आपसे फाइट करने के लिए कोई भी प्लान नहीं बना पा रहे थे। इसके बाद हाओचेन कहता है कि मेरी टीम के पास में बहुत सारी कमियां भी हैं, जैसे कि हमारे पास में हीलिंग एबिलिटी की कमी है, इसके अलावा लिन सिन को अटैक स्पेल के बारे में कुछ भी नहीं आता और चेरी चेन भी अपने समनिंग मैजिक को उतने अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाती। यह जानकर कैप्टन गामा चेरी चेन से कहता है कि तुम समन तो कर पाती हो, लेकिन फिर तुम लिविंग गेट को कंट्रोल क्यों नहीं कर पाती। जिस पर चेरी चेन कहती है कि मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती, लेकिन फिर भी मैं सेवेंथ रैंक में जाने से पहले लिविंग गेट को कंट्रोल करना चाहती हूँ। यह सुनकर कैप्टन गामा उससे कहता है अगर ऐसी बात है तो तुम्हें एक मैजिकल बीस्ट के साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से ओरिजिनल समन बीस्ट रिचुअल के खत्म होने के साथ में गायब नहीं होगा, जिसके वजह से वो समनर के साथ में ही रहेगा और उसी के साथ में ग्रो करता रहेगा। इसलिए जब तक तुम लिविंग स्पिरिट गेट को पूरी तरह से मास्टर नहीं कर लेती तब तक तुम उसमें से किसी भी रैंडम मैजिकल बीस्ट को समन कर सकती हो और फिर जो तुम्हें अच्छा लगे तुम उसे लॉक कर सकती हो, जिसके बाद इस तरह से तुम भी टीम का एक पावरफुल हिस्सा बन जाओगी। अब इस बात को सुनते ही लिन सिन इविल आई लॉर्ड के बारे में बात करने लगा था और उसे लग रहा था कि चेरी चेन उसी के साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाली है, जिसके वजह से वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाएगी।
लेकिन चेरी चेन उसके साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करना चाहती और कहती है कि मैं किसी बेस्ट मैजिकल बिस्ट के आने का वेट करूंगी और फिर मैं उसी के साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट को साइन करूंगी। तब इस पर कैप्टन गामा कहता है कि चेरी चेन जब तक खुद को ग्रो नहीं कर लेती तब तक तुम लोगों को चेरी चेन को प्रोटेक्ट करना होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि सभी लोग इसके लिए मान जाते हैं। इसके बाद कैप्टन गामा लिन सिन से बात करता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हारे अंदर एक हाई लेवल वाले मैजिकल टैलेंट को सेंस कर पा रहा हूँ, जिसके वजह से मुझे लगता है कि तुम एक बहुत ही टैलेंटेड मैजिशियन बन सकते हो, लेकिन आखिरकार तुम अटैक वाले मैजिक का यूज क्यों नहीं कर पाते। तब इस बात को सुनकर लिन सिन उदास हो गया था और उससे कहता है कि मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता। तब इस पर कैप्टन गामा उससे कहता है कि तब तुम्हें डिफेंस और सपोर्ट मैजिक के बारे में और ज्यादा सीखना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से तुम टीम के अंदर हीलिंग वाले कमी को पूरा कर पाओगे। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिन सिन इसके इस बात को मानने के लिए रेडी हो जाता है। अब इसी तरह से कैप्टन गामा वेंग युआन और सीमा सियान के पास में आता है और इनसे कहता है कि मेरे नजरों में तुम दोनों ही वॉरियर हो, लेकिन तुम दोनों के अंदर बहुत ही ज्यादा इम्पल्स है, जिसके वजह से तुम टीम के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकते हो। इसलिए कैप्टन गामा डिसाइड करता है कि दोनों ही बगल वाले पोजीशन में रहेंगे, क्योंकि हाओचेन अकेले ही ऑफेंस और डिफेंस दोनों टेक्निक का यूज कर सकता है। इसके बाद वो वेंग युआन से कहता है कि वैसे तो तुम बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो, लेकिन अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि तुम इसमें बहुत ही ज्यादा इंप्रूव कर सकती हो। इसके बाद वो सीमा सियान से कहता है कि अगर तुम्हें हील करना नहीं आता तो फिर तुम अब्स्टिनेंस थेरेपिस्ट रूट में क्यों नहीं चले जाते। लेकिन सीमा सियान ने इसके बारे में आज तक कभी भी नहीं सुना था और इसीलिए वो कैप्टन गामा से इसके बारे में पूछता है। तब इस पर कैप्टन गामा कहता है कि वैसे तो मैं भी इसके बारे में बहुत ज्यादा नहीं जानता, क्योंकि कॉम्बैट की टैलेंट रखने वाले बहुत कम लोग ही थेरेपिस्ट बनने का डिसाइड करते हैं, इसीलिए हीलर सिस्टम के अंदर बहुत रेयर कंडीशन में ही कोई सेक्रेड मैजिक इंचेंटेड ऑफेंस को डेवलप कर पाता है, जिसके वजह से इसमें कोई कितना ज्यादा ताकतवर बन सकता है आज तक इसके बारे में कोई भी नहीं जान पाया। इसलिए कैप्टन गामा सीमा सियान से कहता है कि तुम्हें इसमें एक बार ट्राई जरूर करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि तुम एक बहुत ही ताकतवर प्रीसेप्टर हीलर बन जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं कि सीमा सियान भी इसके लिए मान गया था। इसके बाद कैप्टन गामा सायर से कहता है, मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो, लेकिन एक टीम के अंदर कभी भी तुम्हें गुस्से में आकर कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए। इसी के साथ मैं भी इस बात को जानता हूँ कि तुम्हारे और हाओचेन के बीच में बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप है, इसीलिए मैं तुमसे कहना चाहता हूँ कि तुम्हें और भी ज्यादा केयरफुल रहना होगा, नहीं तो तुम हाओचेन को बचाने के बजाय उसे बहुत बड़े खतरे में डाल सकती हो। फिर वो हाओचेन से कहता है कि तुम तो पूरे टीम के कोर हो और इसके अलावा तुम्हारे पास में अटैक और डिफेंस दोनों की स्किल है, जिसके वजह से तुम्हें अपने तलवार का यूज करके अपने टीम के रास्ते में आने वाले सभी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और इसी के साथ तुम्हें अपने शील्ड का यूज करके अपने टीममेट के लाइफ को भी बचाना होगा। इसके बाद कैप्टन गामा डिसाइड करता है कि वो हाओचेन को और भी ज्यादा ट्रेन करेगा, क्योंकि टीम की पूरी जिम्मेदारी उसी के कंधों पर है, जिसके वजह से उसका हर एक डिसीजन टीम के तकदीर को तय करेगा। तब इसके इस बात को सुनकर हाओचेन इसे थैंक यू कहता है, जिसके बाद कैप्टन गामा इनसे कहता है कि तुम्हारे टीम के अंदर हीलर की कमी है, जिसके वजह से तुम्हें जल्द ही इसके लिए कोई सोल्यूशन खोजना होगा, नहीं तो फिर आने वाले समय में यह चीज तुम सभी के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन जाएगी। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि ये सभी डीमन हंट टावर के लिए निकल गए थे, जहां पर वे लोग डीमन हंट के लिए साइन अप करने वाले थे। इसी के साथ हम देखते हैं कि ये सभी लोग यहाँ पर बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो गए थे, क्योंकि यहाँ पर ये लोग अपने मेरिट स्कोर का यूज करके शॉपिंग भी कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर लिन सिन सबसे ज्यादा एक्साइटेड लग रहा था, क्योंकि उसने सुना था कि यहाँ पर बहुत सारे एलेक्सिर और स्किल भी मिल सकते हैं, जो कि डीमन हंट के लिए इनके बहुत ज्यादा काम आएंगे। अब इस तरह से ये सभी लोग एक्साइटेड होकर डीमन हंट टावर के अंदर जाने लगे थे, जहां पर हाओ चेन सोच रहा था कि उसके टीम के अंदर हीलिंग की कमी है और इसलिए अगर यहाँ पर इसके लिए कोई सीक्रेट टेक्निक या कोई पोशन मिल गया तब यह चीज इनके लिए बहुत ही अच्छी होगी। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हान्यू भी दौड़ते हुए हाओ चेन के पास में आ गया था और इतने टाइम के बाद वो इससे मिलकर काफी खुश होता है। इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है, लेकिन अब कॉपीराइट स्ट्राइक आने के वजह से हमारे वीडियो डिलीट हो रहे हैं, इसलिए आप डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिए हुए लिंक से जाकर मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जहां पर आपको इसके पिछले पार्ट का एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा।